आवाज आ रहा है?
हेलो।
हाँ पूछो।
हाँ, सर एक मिनिट हा.
हाँ।
माझा आवाज येतोय ना?
हाँ आ रहा है, पूछो।
तर एक eighty three year old lady patient आहेत आणि त्यांना अ, त्या पुण्यामध्ये असतात आणि त्यांना काय झालं दोन अडीच महिने दोन कमीत कमी दोन महिन्यापासून तरी खूप सर्दी खोकला सारखं रिकरंट होत राहिला.
हम्म। हम्म।
मधून मधून मग ते ॲलोपॅथीची औषधं तर चालूच होते, अँटीबायोटिक कधी हे कधी ते आणि प्लस स्टेरॉइड्स वगैरे पण दिले गेले.
हम्म। हम्म। हम्म।
आणि आता काय झाले ते <clears throat> दहा बारा पंधरा दिवसापासून अ, खोकला तर फार काही उपशम मिळाला नाही, पण ते पल्मोनरी हायपरटेन्शन डिटेक्ट झालं.
हम्म.
आता खोकला असतो झोपल्यानंतर जास्त, असं थोडंसं इन्क्लाइन पोझिशनमध्ये थोडं ठीक असतं आणि दुसरं चालल्यानंतरही धाप लागते, त्यामुळे खूप चालू शकत नाही.
हम्म.
असे दहा बारा पंधरा पावलं चालले की हे होतं, श्वास फुलतो.
हम्म. हम्म.
तर अ, तर ह्यामध्ये आता आपण म्हणजे आणि ते औषधामुळे त्यांना स्टेरॉइड वगैरे दिल्यामुळे तोंडाला सूज, पाया म्हणजे असं सर्वांग शोथ म्हणू शकतो अशा टाईपमध्ये झालेलं.
हम्म. हम्म.
आता ते परत लॅसिलॅक्टॉन वगैरे देण्यामुळे ते थोडंसं ठीक आहे, म्हणजे सूज दिसायला ठीक आहे, पण हा परत प्रॉब्लेम झालाय.
हम्म. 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 आता काय झालंय, शोथ आलाय?
आणि हा शोथ आलाय.
हम्म.
अ, हे स्टेरॉइड्स वगैरे दिले गेले ना ते खोकल्यासाठी हे ते.
हम्म. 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 हम्म.
आणि पल्मोनरी हायपरटेन्शन डिटेक्ट झालंय इकोमध्ये वगैरे.
हम्म. हम्म. हम्म.
अ, तर आणि हे पण डिसीज इंड्यूस डायबिटीस पण आतापर्यंत नव्हतं शुगर वगैरे जास्त आणि त्यांना गोड वगैरे खूप आवडायचं.
हम्म. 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 हम्म.
प्रत्येक अ, दुपारच्या जेवणात थोडं तर काही ना काहीतरी गोड हवंच अशा टाईपमध्ये होतं.
हम्म. हम्म. हम्म.
आणि असं पाहायला गेलं तर अशी त्यांची जर आपण प्रकृती बघू तर कफ आणि पित्त म्हणजे असं फेअर कॉम्प्लेक्शन आणि लाल म्हणजे रक्त अ, रक्तसार रक्तसार अशा टाईपमध्ये होते ते, अशा थोड्याशा स्थूल फार पण नाही.
हम्म. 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 हम्म.
स्वतः स्वतःच्या ऍक्टिव्हिटीज वगैरे ठीक होत्या, म्हणजे करणं बिरणं करू शकत होत्या.
हम्म. हम्म.
आता सध्या तर ते थोड्याशा बऱ्यापैकी बेडवरती किंवा हॉस्पिटलायझेशन पण झालंय आता परत दहा बारा पंधरा दिवस.
देखो देखो ये केस, हाँ ये
तर अशा पेशंटमध्ये पल्मोनरी हायपरटेन्शन हम्म प्रा
हम्म, बोलता हूँ मैं। हम्म।
हा तर असं आहे.
तो क्या होता है, जब उम्र ज़्यादा रहती है और कास जैसी व्याधियाँ आती है, हाँ, हर एक को हर एक एक अ, इसके बाद मैं आपको बोलूँगा दूसरे को प्रश्न पूछने के लिए, एक एक के मैं आंसर देता हूँ।
हा कास.
हाँ, तो इनकी जो केस है वो 83 इयर्स फीमेल है।
हम्म.
आपने माइक बंद किया तो भी चलेगा। हम्म?
हम्म.
और अ, उसको ढाई तीन महीने से जुकाम और खांसी थी और अभी बाद में फिर उसको पल्मोनरी हाइपरटेंशन हुआ, शोथ आ गया, श्वासकृच्छता है, ऐसे कुछ सब कुछ है। हुँ?
तो पहले तो क्या है, जब उम्र बढ़ती है तो उस प्रकृति के, जब उम्र बढ़ती है तो प्रकृति, तो जो वो प्रकृति है वो वात की रहती है। तो अगर उस प्रकृति में अगर वात की बीमारियाँ आ गई, हाँ, वात की बीमारी आ गई तो क्या हो जाता है, व्याधि का बल जो है बढ़ जाता है, क्योंकि प्रकृति की प्रकृति तुल्य व्याधि हो गई। हाँ, अगर उस प्रकृति में कफ की व्याधि हो गई तो इतना कुछ नहीं होता, तो वात की आ गई तो और ये हो जाता है। जैसे तरुण वय में पित्त की बीमारी आ गई और ब, बच, बचपन में कफ की बीमारी आ गई तो क्या होता है, व्याधि बल बढ़ जाता है हम्म, प्रकृति से। तो अभी जो है इनको कास था और काफी समय तक कास था। कास की उपेक्षा अगर की जाए तो कास का परिवर्तन बाद में राजयक्ष्मा में हो जाता है। हाँ, राजयक्ष्मा में हो जाता है मीन्स क्या, राजयक्ष्मा मीन्स क्या है, राजयक्ष्मा मीन्स ग्रुप ऑफ सिम्टम नहीं है, ग्रुप ऑफ डिसीज है, ठीक है। तो उसमें क्या हो जाएगा, तो उसका बल कम हो जाएगा, हम्म, मांस का बल कम हो जाता है, रुग्ण के शरीर का बल कम हो जाता है, शुक्र का बल कम हो जाता है, हाँ, हिक्का, पार्श्वशूल इस प्रकार के लक्षण दिखते हैं, कास दिखता है, कौन सा कास, जो राजयक्ष्मा में आता है वो कास दिखता है, तो इस प्रकार से दिखता है। तो ऐसे में कभी भी जब उस एज में, जैसे वात के प्रकृति में, वात के एज में अगर वात की बीमारी आ गई तो उसकी उपेक्षा नहीं होनी चाहिए। दो तीन महीने दवाइयाँ देकर, आयुर्वेदिक नहीं एलोपैथी दवाई दी तो वो बाकी की दवाइयाँ क्या करती है, कफ का लेखन कर देती है और वातज कास जो है वो बढ़ाती है। हम्म, तो ऐसे इनमें, ऐसे रुग्णों में क्या है, उपेक्षा नहीं करनी चाहिए, डायरेक्ट ट्रीटमेंट करनी चाहिए, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट करनी चाहिए। अब ये इस उम्र में क्या होता है, वात का प्राधान्य इतना होता है तो कास का वेग ज़्यादा होता है, और अगर उसकी उपेक्षा की जाए तो झट से वो पल्मोनरी हाइपरटेंशन आ गया, हृदरोग आ गया, ऐसा। इसीलिए कास अध्याय में जो जो कल्प आए हैं वो आप देखोगे, पहले वातज कास के औषध आए कि वातघ्न औषध सिद्ध जो है वो पेया देने की, जो हम पेया दे रहे हैं तो वातघ्न औषध सिद्ध मीन दशमूल की पेया देनी, जो जो वो खाना खा रहा है, खिचड़ी खा रहा है, वो दशमूल से सिद्ध ऐसे इस प्रकार से देनी। अगर वो नॉनवेज खा रहा है पेशेंट तो मांसरस देना ही देना है वातज कास में, हम्म, मांसरस देना ही देना है। क्यों? क्योंकि वही वातज कास उपेक्षा करने के बाद राजयक्ष्मा में परिवर्तन हो जाएगा। उससे ही पहले अगर हमने मांसरस, अजा मांसरस दे दिया तो वो परिवर्तन होता नहीं, हाँ, वो अवस्था आगे की अवस्था आती नहीं। अगर वो कास पित्तयुक्त हुआ तो ही उसमें घृतपान और ये जो है क्षीरपान जो है वो बोला है। हाँ, अगर वो वात कफज इस प्रकार का हो तो शास्त्र में भी ऐसे कल्प है कि कास प्लस रुद्रोग, कास प्लस शोथ, इस प्रकार के कल्प आए हैं। तो इन अभी केस डिटेल नहीं है हमारे पास, फिर भी बताता हूँ कि इनमें क्या करना। हाँ, तो इनमें दशमूल जो है वो मुख्य इंग्रेडिएंट है, वो देना ही देना है, उसका क्वाथ, और उसके साथ क्या क्या देना है, उसके साथ अग्नि दीपन करने वाले द्रव्य जैसे पंचकोल जैसे द्रव्य, हाँ, दशमूल, पंच पंचकोल, ऐसे ये इन सबका क्या करना है, धमासा ले लो, काकड़ शिंगी ले लो, हाँ, इसका क्या करना है, क्वाथ बनाकर उसका घृत बनाना है। और इस प्रकार की घृतपान जो है वाग्भटाचार्य ने कास प्लस रुद्रोग इसमें आया है। हाँ, उसमें बहुत सारे घृत आए हैं जिसमें पंचकोल है, दशमूल है, यवक्षार भी है, कंटकारी है। तो ये इनका सिद्ध घृत नहीं तो अवलेह गुड़ के साथ इस प्रकार से अगर दे दिया तो ये जो आगे की अवस्था है वो रुक जाती है। ये पहले ही पहले महीने में उन्होंने करना चाहिए एक्चुअली, ठीक है। <clears throat> बाद में यही बीमारी यही बीमारी रुद्रोग में जाती है, शोथ में चली जाती है, ग्रहणी तक जाती है, ऐसे हो जाते है और पेशेंट जो है वो लाइफ खो बैठता है। हम्म, तो ये करना चाहिए। बहुत ही वातानुग कफानुगत वात कास है, नहीं तो या फिर प्लेन वातज कास है, सर्वांग मर्द है, शूल है, ऐसे है तो अभ्यंग भी नित्य होना चाहिए और गर्म पानी से नहाना भी होना चाहिए। वो नहीं हो सकते तो बस्ती होनी चाहिए ताकि वो वात का जो ट्रिगर है कास का वो कम हो सके। हम्म, तो ये सब कुछ होना चाहिए। हम्म, मांसरस अगर वो ले रही है तो मांसरस देना चाहिए, उस मांसरस में हिंग वचा इस प्रकार के द्रव्य डालकर वो मांसरस देना चाहिए, तभी ये आगे की राजयक्ष्मा की संप्राप्ति, पल्मोनरी हाइपरटेंशन की संप्राप्ति जो है वो रुक सकती है। ठीक है, तो सामने आपके पेशेंट चाहिए, पेशेंट जो है वो भिषक वश चाहिए। ठीक है, तो इस प्रकार से अगर होगा तो बहुत अच्छा काम होता है। हम निर्गुंडी जो है वो प्लेन निर्गुंडी देते हैं, निर्गुंडी सिद्ध घृत आया है हम्म, कास में। तो ये ऐसे पेशेंट में, हाँ, जिनमें ओल्ड एज है, कास है, कास रुक नहीं रहा है और इसका परिवर्तन राजयक्ष्मा में जा रहा है, धातु बल कम हो रहा है, धातु पाक जैसे दिख रहा है, उसमें जो है निर्गुंडी सिद्ध घृत, प्लेन निर्गुंडी सिद्ध घृत है, निर्गुंडी के जो स्वरस भी मिल जाता है, फ्रेश निर्गुंडी मिल जाती है, उसका सिद्ध घृत हो जाता है। तो ये निर्गुंडी सिद्ध घृत अगर दे दिया तो ये कास कम हो जाता है, उसका वेग कम हो जाता है, मांसगत मज्जागत वात के जो लक्षण दिखते हैं, आंखों के सामने अंधेरा बिंधेरा आना, हाँ, ये सब कम हो जाता है और बहुत ही कंट्रोल में आ जाता है कास। तो इसमें जो निर्गुंडी का स्वरस है वो बहुत डालना, मीन्स स्वरस ज़्यादा चाहिए और वो घृत जो बनेगा वो बहुत ही बढ़िया घृत बन जाता है। तो ऐसा घृत अगर होगा आपके पास तो ऐसा दे दो, नहीं तो वैसा बनाओ। हाँ, नहीं तो जो मेन इंग्रेडिएंट जो बलाए वाग्भटाचार्य ने वातज कास में बताए वो वो सब चालू चालू करो। उसमें दशमूल आना चाहिए, पंचकोल आना चाहिए, देवदार आनी चाहिए, काकड़सिंगी आनी चाहिए, धमासा आना चाहिए, हाँ, शुंठी आनी चाहिए। ऐसा सिद्ध घृत जो है वो दे दो, नहीं तो एक घृत के साथ दे दो। हाँ, अगर पित्तानुबंधी होगा तो घृत के साथ दे दो, कुछ भी ऐसा किसी पित्तानुबंधी नहीं लक्षण दिख रहे तो तेल के साथ या फिर शहद के साथ दे दो, ठीक है? तो ये कम हो जाएगा, पर ये होना चाहिए, पहले ही होना चाहिए। हम्म, नहीं तो क्या हो जाता है, कास का परिवर्तन राजे अभी वो हो रहा है, उन तीन तीन महीने तो उन्होंने ऐसे ही कर दिए तो वो राजयक्ष्मा तक जाता है, वेट कम होने लगता है झट से तीन चार महीने के बाद, और वो इतना कम होने लगता है कि वो दिखने लगता है कि पाँच किलो कम हो गया दो महीने में, ऐसे दिखने लगता है।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत अलार्म साइन रहते हैं, हाँ, कि रुग्ण कास का राजयक्ष्मा में जा रहा है, ठीक है ना?
हम्म।
तो इसको हम्म।
पुष्कर मूळ पुष्कर मूळचा कसा रोल कैसा रोल रहे?
पुष्कर मूल हिक्का श्वास पार्श्वशूल ऐसा हृद्रोग, ये कॉम्बिनेशन अगर आ गया तो उसमें श्रेष्ठ जो है वो पुष्कर मूल है।
हम्म। पार्श्व।
हाँ, वो हृद्रोग की संप्राप्तियां, कास से हृद्रोग की संप्राप्तियां, हिक्का श्वास की संप्राप्तियां, इस प्रकार की संप्राप्तियां जो है वो पुष्कर मूल कम कर देता है।
हम्म।
तो वो सब इस एक एक चूर्ण में ही रहता है, तो वो करके वो देना पेशेंट को, तो उससे बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। हम्म।
हम्म, ठीक।
मुख्य क्या है, वहाँ ट्रीटमेंट होनी चाहिए।
सर श्वास।
एक ओल्ड एज है और एक साल एक महीने तक कास है, ये अच्छा नहीं है, ठीक है? उसकी कास की अच्छी ट्रीटमेंट होनी चाहिए। हम्म, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट होनी चाहिए, हाँ, ना, ना कि एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड होना चाहिए, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट होनी चाहिए।
हम्म।
और उस प्रकार से उसको बल देना चाहिए। जब तक मांस को आप बल नहीं देते उस उम्र में, जब तक आपको आपके पास बल नहीं है तब तक ये वात बढ़ बढ़ने वाला है, है ना? तो इसीलिए मांसरस चाहिए actually.
हाँ सर. तर <clears throat> Agastya हरितकी रसायन म्हणून आपण जेव्हा विचार करतो तर ते म्हणजे आपण ह्या अशा केसेसमध्ये देऊ शकतो का?
हम्म। हाँ।
आणि मग ते त्याचा अनुपान गरम दूध सांगितलंय, तर मग असं दुधासोबत वगैरे देता येते का?
हाँ, वही पित्तानुबंध अगर होगा कास में तो दूध और क्षीर का ये आएगा, पित्तानुबंध नहीं होगा तो बाकी की चीजें आएंगी, तेल के साथ या फिर शहद के साथ, ठीक है।
हाँ. हम्म.
मुख्यतः इस उम्र में क्या होगा, अ, यापन जस फटाफट होता नहीं।
हम्म. हाँ.
हम्म, आप बहुत ही कुष्मांड दोगे, ये दोगे, वो दोगे, अग्नि नहीं रहता ना, तो इसीलिए दशमूल पंचकोल ये सब सिद्ध की हुई पेया या फिर ये सिद्ध किया हुआ क्वाथ और इस प्रकार से द्रव्य देने जिस पर संस्कार हुआ है, अग्नि संस्कार।
हम्म.
हाँ, अवलेव्य कल्पना जो है वो डाइजेस्ट नहीं होती, जब डाइजेशन अच्छा हो तब बाद में दे सकते हो आप, ठीक है।
हम्म. अच्छा.
तो पहले वो अग्नि बढ़ाना और अ, मांस का मांस की ताकत बढ़ाना, ठीक है।
ओके. हम्म. हम्म.
हाँ, मांस रस देकर बढ़ाना या फिर वही उसको श्रेष्ठ रहता है, क्योंकि झट से मांसात मांस ये हो जाता है, हम्म, परिवर्तन हो जाता है और बल बढ़ जा बढ़ जाता है।
हम्म. हम्म.
हाँ, उससे बृंहण कोई नहीं है।
दही दही खूब दही बहुत ज्यादा पसंद था, हमेशा दही खाना ऐसा करता था.
हाँ। हाँ, दही तो मांस को खराब कर देता है और इसीलिए वो बढ़ गया।
हाँ, इसके लिए हाँ हाँ, दही और मीठा कुछ ना कुछ चाहिए खाने में.
हम्म। हम्म। हम्म, तो अभी वो आपके हाथ में केस हो तो इस प्रकार से करो।
हम्म,
हम्म, उसको बोलो अजा मांस सूप भी पियो, अ, ऐसा ये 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 जो क्वाथ क्वाथ मैंने चूर्ण दिया है इस प्रकार से क्वाथ।
ठीक है. नॉनवेज नॉनवेज तो नहीं खाएंगे वो फिर नॉनवेज नहीं खाते हैं तो मूंग का
फिर रहने दो, फिर ये आप जो है इस प्रकार से दे दो। हम्म।
हाँ, ठीक thank you sir.
ठीक है, चलो नेक्स्ट। हाँ पूछो, माइक चालू है निहाल ला, माइक किसका चालू है?
हेलो।
हम्म बोलो।
हाँ सर, एक केस है लेडीज एज 45 टू 48 है उसका।
एक मिनट, फोर्टी फाइव।
वातज कास करके, वातज कास करके आई थी पेशेंट।
हम्म हम्म।
तो उसे वातज कास के लिए ट्रीटमेंट दे दिया था।
हम्म।
When there is a and ऐसे ही उसको अ, किसी ने बोला कि यूएसजी कर डालो पेट का, तो उन्होंने किया था, तो उसमें आया था कि when there is a there is a lipoma on upper surface of kidney
हम्म। हम्म। hmm hmm.
And
hmm.
तो अ, क्या करना चाहिए था उसको?
वो पहले से ही हुआ होगा लाइपोमा, ये अभी थोड़ी हुआ है, पहले का ही है, है ना? हम्म।
हम्म हम्म
और इसीलिए बोल रहा हूं मैं कि कास अध्याय जब पढ़ोगे तो उसमें कास, श्वास, रुद्रोग, पार्श्वशूल, शोथ, ऐसे कर करके और गुल्म तक गए हैं वो लोग, ठीक है ना?
हम्म हम्म
तो ये संप्राप्त वात बढ़ने जाने के बाद जहां ख वैगुण्य है वहां वहां पे वो व्याधि करेगा।
हम्म
किडनी के ऊपर, हाँ, अधि अधिवृक्क इस एरिया में मेद ज्यादा है, पहले से ही मेद दृष्टि कर आहार है, तो वहां वो लाइपोमा करेगा।
हम्म हम्म, हाँ हाँ।
मांस की दृष्टि है तो वहां कहाँ तो फाइब्रोमा करेगा। अस्थि की विकृति है तो वहां कुछ तो अलग सी व्याधि करेगा, ठीक है ना? तो ये बढ़ा हुआ वात है, उसको वो खटखटाएगा हर धातुओं के द्वार, ठीक है ना?
तो तो सर वह हाँ। हम्म हम्म हम्म
हर अवयवों के द्वार खटखटाएगा, जहां उसको मिलेगा एंट्री अंदर, ठीक है, लीवर में मिल गई लीवर सिरोसिस करेगा, पल, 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 पल्मोनरी में मिली मिलेगी, फुफ्फुस में मिलेगी तो वहां वो उसको फाइब्रोसिस करेगा, ठीक है ना? तो वो बढ़ा हुआ वात जहां जहां उसको जगह मिलेगी वहां वहां वो पहले जाएगा।
हम्म
तो इसीलिए ये वा, ये कास है उसको उपेक्षा नहीं करनी रहती है, उसको झट से बृहण करके, अगर उम्र ज्यादा है, वात प्रकृति है, उस प्रकार का है, तो बृहण करके उसको जीता जाता है, ठीक है।
हम्म हम्म
इसीलिए कास वातज कास और कास में पहले हमारे हमें क्या आया है, स्नेह युक्त यूष आया है, ठीक है ना?
हम्म हम्म
हम स्नेह को त्याग नहीं करते कास में, ठीक है ना? हम क्या करते हैं, स्नेह युक्त यूष करते हैं या फिर अ, उस प्रकार के वातघ्न सिद्ध बस्ती देते हैं, है ना?
हम्म हम्म
तो वात पर काम करते हैं हम, ना कि कफ का लेखन करते हैं, बराबर है ना?
हम्म, हाँ सर। हाँ सर।
हाँ, मॉडर्न का क्या है, वो कफ पर ध्यान देते हैं और हम जो है वो वात पर ध्यान देते हैं, वो फर्क है दोनों में।
हम्म
हाँ,
तो सर अ, उसका साइज बहुत है, म- मतलब कि फाइव टू सिक्स सेंटीमीटर है, तो वो रिमूव कर सकते हैं क्या लाइपोमा का?
किसका? हम्म।
तो सर्जन के पास वो गए थे, तो सर्जन बोले कि इसकी इसकी कोई जरूरत नहीं है इस ऑपरेटिव की, जो अ, जब भी आपको ये तकलीफ।
हम्म। जरूरत नहीं है बोले तो कुछ जरूरत नहीं है। हम्म, ज- वो वात का नित्य अनुलोमन होगा, वात का शमन होगा तो लाइपोमा की साइज भी नहीं बढ़ेगी।
हम्म हम्म हम्म, ओके।
हम्म?
पर जो है वो अ, फिर अ, वो तो तकलीफ।
ठीक है। हम्म। रहने दो ना उसको, अभी पता चला इसलिए पता है आपको, मालूम है नहीं अभी तक कहाँ मालूम था, है ना? वो थोड़ी दो दिन में आया है लाइपोमा, कई पाँच छह साल लगे होंगे उसको बनने के लिए, है ना?
अच्छा। अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
हम्म, कुछ नहीं होता।
हाँ। हाँ ठीक। अच्छा। Okay sir, thank you.
हम्म। हम्म, आगे पूछो।
सर आपने द्रव्य बताते टाइम एक काकण सिंह कुछ तो बताया सर, वो कौन सा द्रव्य है?
हाँ, काकड़, काकड़ सिंगी, काकड़ सिंगी, श्रृंगी जिसको बोलते हैं ना,
आपने सर द्रव्य बताते टाइम बोला था वो। हाँ हाँ सर.
हम्म, वो हम्म, श्रृंगी कषाया तिक्तोष्णा। हम्म,
Okay sir, thank you sir.
इसमें कांस में देखो तो मिल जाएगा। हम्म। आगे कर्कट श्रृंगी। हम्म, पूछो। हम्म, पूछो।
हाँ नमस्ते सर।
हम्म।
अ, मैं अ, मैंने वो हमारा लास्ट का जो सेशन हुआ था तो मैंने बोला था उसको वो पेरियोरल डर्मेटाइटिस जो है मतलब पीटिका है, वो आज मेरे पास आई थी।
हम्म। हम्म।
आ, ये टाइम मतलब जो मैंने जो कॉम्बिनेशन दिया था लास्ट, लेकिन तो भी कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। इनफैक्ट थोड़ा उसको थोड़ा लिप्स के ऊपर, हाँ ओस्टे के ऊपर थोड़ी सूजन भी थी, थोड़ा सा स्टमक भी उस, वो बोल रही थी कि अ, मतलब थोड़ा कॉन्स्टिपेशन भी था, थोड़ा एसिडिक भी लग रहा था।
डिटेल, डिटेल केसेस लो, डिटेल ले लो के थोड़ा थोड़ा डिटेल लो, डिटेल क्या है मुझे याद नहीं अभी वो केस।
तो
हम्म, आप पूरी डिटेल केस बोलो क्या?
सर मैं अ, मैंने बोला था ना कि वो अ, उसको मतलब आ रही है जा रही है और उस मतलब सेक मतलब थोड़ा सा स्रावी है पीटी का, लाल कंडू है, लालिमा है, हाँ ओस्टे के ऊपर, अपर लिप के ऊपर पेरियोरल डर्मेटाइटिस जो हमारा मतलब अगर हम लोग बोलेंगे तो उसका नाम तो
कहाँ पे, कहाँ पे पेटिका है? हाँ। हम्म, हम्म। ओष्ठ जो है वो रक्त का, मेद का, इस प्रकार का अवयव है। हाँ, तो उसको मेदज ओष्ठ को
ओष्ठ के ऊपर नहीं है, उसके ऊपर है सर, उसके मतलब वो बीच का एरिया मतलब नाक और ओष्ठ के बीच में, तो वो उसको दो तीन
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। और डिटेल केस डाल दो मुझे ग्रुप पे या फिर मेरे पर्सनल पे।
बरं ठीक है। हाँ सर, और एक पूछूं क्या, मतलब अभी
डिटेल चाहिए मुझे। हम्म।
पेशेंट मतलब मेरी मम्मी ही है, तो उनको उनका दोनों तरफ कैटरेक्ट सर्जरी हुआ है, लेकिन लास्ट चार छः महीने से वो मुलुंड में रहते हैं, तो मुलुंड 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 मु- मुंबई में मुलुंड, थाने के बाजू में।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो उनका मतलब दोनों तरफ कैटरेक्ट सर्जरी हुआ है, लेकिन लास्ट चार छः महीने से उनको मतलब बहुत आई वाटरिंग हो रहा है। तो वो जाती है मतलब स्पेशलिस्ट, सुपर स्पेशलिस्ट सबको बताया।
हम्म।
यहाँ पर पीछे अ, मतलब बीच में आई थी तो वहाँ पर भी हमारे यहाँ अच्छे सर्जन है, तो उनको भी बताया, तो रटाइना वगैरह ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है या प्रेशर बढ़ा ऐसा भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उनको वो आई वाटरिंग नहीं कम हो रहा है समहाउ।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
अभी वो दोनों ही रहते हैं, मम्मी डैडी, बाकी मतलब दोनों ही रहते हैं।
हम्म। हम्म।
और पापा थोड़े से झगड़ालू है, मतलब वो चुप नहीं बैठ सकते हैं, मतलब हमेशा किच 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 वैसा उनका स्वभाव है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो भी एक है, अभी उनकी उम्र भी, मम्मी की उम्र 73 इयर्स है।
हम्म। नहीं, अभी आई वाटरिंग किसके वजह से वो पहले ढूंढना पड़ेगा। ऑपरेशन के टाइम अगर लैक्रिमल ग्लैंड में कुछ सुनो, हाँ, तो उस उधर उससे उद, उ, जब ऑपरेशन हुआ तब से नहीं चालू है ये।
नहीं, ऑपरेशन होके भी बहुत टाइम हुआ है सर। नहीं, अभी ये चार छह महीने से है।
हम्म, ठीक है, फिर?
और उनके कारण अभी क्या हो रहा है ना, अभी आज मैंने सर्च फोन किया था तो बोल रही थी कि अभी इतना हो रहा है कि वो इतना खिंचावट होती है और फिर ऐसे लगता है कि मैं सिर्फ पड़ी रहूं, मतलब अभी खाना बनाने।
हम्म। हम्म। अभी उनको क्या करो, शिग्रु पत्र जो है अ, उसका स्वरस या फिर उसका क्वाथ जो है उससे धावन करने सिर्फ बोलो।
हम्म, हाँ। हाँ। हाँ, क्योंकि मैंने उनको मेरे घर में बुलाया है, वो कल या मतलब कल परसों आ जाएंगे, तो इसलिए मतलब हाँ।
हम्म? हाँ, तो पहले हाँ, शिग्रु पत्र से धावन कर दो पहले। हम्म, एक रोज एक अ, पाँच छः सात दिन धावन करो।
हम्म हम्म। मतलब जस्ट स्वर स्वरस है हाँ।
हम्म,
हाँ।
उतना पहले करो।
और ओके, वो उनका थायराइडेक्टोमी बचपन में ही हुआ था, बाद में कभी मतलब अ, नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
उनका हिस्टेक्टोमी हुआ है, बहुत सारे ऑपरेशंस हुए हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
उनका मतलब थोड़ा शोल्डर जॉइंट का भी अ, मतलब वो ऑपरेशन, मतलब ऐसे तीन चार ऑपरेशन हुए हैं, कुछ पाइल्स फिस्टुला का भी ऑपरेशन हुआ है, तो एकदम क्रिटिकल बात।
ये कर दो अब, शिग्रु पत्र जो है उससे धावन कर दो।
हाँ।
हम्म, और एक सात दिन के बाद फिर देखो क्या होता है।
ओके।
हाँ, सार्वदैहिक स्राव, नेत्र स्राव जो है वो कफ जो है सजेस्ट करता है, कफ दोष है, ठीक है।
हाँ हाँ हाँ, ओके सर, ओके।
पर सार्वदैहिक कफ के कुछ लक्षण दिख रहे हैं क्या?
हम्म हम्म।
अगर वैसे दिख रहे हैं तो अ, त्रिफला चालू कर दो, दिख रहे हैं तो, नहीं दिख रहे हैं तो सिर्फ अ, हाँ, सार्वदैहिक कफ के कुछ लक्षण दिख रहे हैं तो।
त्रिफला काय त्रिफला चूर्ण त्रिफला गुल। ओके।
हाँ, जैसे गुरुता है, स्थैमित्य है, आलस्य है, जाड्यता है, हाँ, इस प्रकार के लक्षण कुछ दिख रहे हैं?
हाँ हाँ, मतलब आ- आईज में और पूरा बॉडी में अंग गौरव में से हाँ।
सुनो, हाँ, तो ऐसे लक्षण दिख रहे हैं तो अ, जो अ, पेट में है त्रिफला चूर्ण चालू कर दो, ठीक है, अगर दिख रहे हैं तो।
हम्म।
हम्म, त्रिफला, दारवी, धमासा ऐसे कॉम्बिनेशन दे सकते हो आप पेट में।
ओके।
और
काढ़ा बना के दूँ, फांट या सीम कैसे दूँ?
हाँ, नहीं, चूर्ण गर्म पानी के साथ देना। हाँ, और शिग्रु पत्र से क्या करना है, धावन करना है।
ओके ओके हाँ।
शिग्रु एक बार कहीं शिग्रु मिल जाएगा पेड़ तो एक बार पत्र तोड़ के लाओ।
ये सामने है, हमारे गार्डन में है शिगरू का झाड़।
हम्म, हाँ हाँ, तो उसका धावन करो। हाँ, वो अ, चार फोर फोल्डेड क्लॉथ से उसको ग- गालन करो और उससे धावन करो, ठीक है, और देखो।
ओके सर हाँ।
हम्म,
ओके हाँ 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 ओके, समझा समझा। Okay sir, thank you so much, thank you.
हाँ, बोलो नेक्स्ट।
हम्म। पूछो। और किसको कुछ पूछना है, क्या पूछो?
सर, पण वार्धक्यजन्य कास जरी आपण म्हटलो तरी पण कफाचे हेतू असतातच ना.
हम्म। हम्म।
आता ही लोकं दुपारी दुपारी झोपतात जेवणानंतर.
असणार ना, असणार ना, पण त्या हेतू असणार ना, पण
सकाळी आता रात्री झोप लागत नाही म्हणून सकाळी उशिरा उठतात.
सुनो, सुनो ना, क्या होता है, ये वय की जो अवस्था है उसमें जो प्रकोपित दोष है उसकी ताकत ज्यादा है, ये पहले ध्यान में रखो, ठीक है।
हाँ. हम्म.
हाँ, वार्धक्य में दिन को सोना बताया है, मालूम है आपको? दिवास्वाप किसने करना है?
हम्म.
वृद्ध व्यक्ति ने करना है। तो उस दिवास्वाप से कब, उस दिवास्वाप से जो कफ बढ़ेगा वो धातुओं का पोषण ही करने वाला है, ठीक है ना।
हम्म. हम्म. हम्म.
हाँ, तो इसीलिए मुख्य हेतु तीन साल तीन महीने से कास, ठीक है, वात प्रकृति और इस वात का वय, ये सब देख देखने के बाद जो है उस प्रकार की ही संप्राप्तियां होती है, ठीक है ना।
हम्म. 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 अच्छा.
हम्म, तो इसीलिए
हम्म. और सुबह जल्द सुबह नौ दस बजे उठते हैं रात में.
हाँ वही, वो ये जो ब्राह्मी मुहूर्त उत्तिष्ठ, ये जो नियम है वो स्वस्थ के लिए पहले ध्यान में रखो, हर एक के लिए नहीं है, ठीक है।
हम्म.
सभी ने, सभी लोगों ने ब्राह्मी मुहूर्त पे उठना नहीं रहता है।
हम्म. नहीं मुझे नहीं वात वातज वात का प्रभुत्व है ये तो ठीक ही है, लेकिन आवृतत्व नहीं है क्या इसमें?
नहीं, कफानुबंधी, कफा कफानुबंधी वात रहता है ना, ठीक है ना, ठीक है ना।
कफ का आवृतत्व हो सकता. हम्म.
और ऑलरेडी दो तीन महीने में कफ सिरप, ये सिरप, वो सिरप लिए रहते हैं, है ना।
ठीक है. हाँ. हाँ वो तो है.
एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड लिया रहता है और मोंटेलुकस लिया रहता है, उसका कॉम्बिनेशन लिया रहता है, है ना, साल्बुटामोल का ये लिया रहता है, डेक्सामेथासोन लिया रहता है।
हम्म. हम्म. हम्म.
ये सभी जो है वो म्यूकोलाइटिक है, कफ पतला करने वाले हैं, रुक्षता बढ़ाने वाले हैं, ऐसे है सब कुछ।
हम्म.
तीन महीने तो वो ऐसी ही नहीं ना बैठी, उसने कफ सिरप लिए है ना।
हम्म. नहीं, काफी लिया है सब एंटीबायोटिक और स्टेरॉइड तक.
हाँ, तो वही वो ये सभी, हाँ तो ये सभी जो द्रव्य है, इससे क्या होगा, व्याधि शत हो जाएगा, व्याधि से ही वो थक जाती है रुग्ण, हाँ, वात प्रकुपित हो जाता है।
हम्म.
इतनी दवाइयां लेने के बाद भी कास का वेग नहीं कम होता, तब हमें चिकित्सा क्या करनी पड़ती है, वात की करनी पड़ती है, ठीक है ना, ऐसा है। हम्म हम्म।
हम्म, ठीक है.
<clears throat> बोलो, पूछो, नेक्स्ट।
सर एक ट्वेंटी सिक्स ईयर ओल्ड का मेल पेशेंट है सर।
हम्म।
सर कांस्टेंट वो ट्रैवलिंग मतलब बाइक पे राइडिंग करने से एंड सर इवनिंग ड्यूरिंग इवनिंग और नाइट के टाइम भी सर कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह बहुत फ्रिक्वेंटली वो कंज्यूम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उससे सर ये सब एक्सेस आतप सेवन भी है उसका तो तो सर इस चीज़ की वजह से उसको सर निद्रा भ्रष्ट हो गया सर, अ, नींद ही नहीं आ रही रात में उसको।
हम्म। नींद नहीं आ रही है।
और अभी नींद ना आने से अभी सर शिरोरुजा बहुत बढ़ने लगा उसको।
हम्म।
तो सर अगर सिर्फ शतावरी या फिर अश्वगंधा से उसका अगर नींद इंड्यूस भी हो गई निद्रा, पर सर उससे शिरोरुजा कम हो जाएगा क्या?
क्या हुआ? किससे?
अगर शतावर या फिर अश्वगंधा का अगर प्रयोग करने से उसका अगर निद्रा हो गई पर उससे से शिरोरुजा भी कम हो जाएगा क्या सर?
हाँ, हम्म। हम्म। हो जाएगी ना।
क्योंकि ये वाता जो कंडीशन ज्यादा दिख रहा है।
देखो, आतप और मारुत सेवन है ना, ये दो सेवन जो है ये वात वात के वात की वृद्धि करते ही है। हाँ, ठीक है, पित्त की भी वृद्धि करते ही है आतप सेवन, और रक्त दुष्टि भी करते हैं। हम्म, ये तीन कारण रहते हैं। अब कोई बोलेगा कि आतप तो बहुत गर्म है तो वो वात वृद्धि कैसे करेगा, है ना। तो वो जो गर्मी है आतप की, वो रुक्ष गर्मी है, है ना, तो इससे वात वृद्धि होती है, ऐसे टीका में लिखा है, ठीक है। तो ये तीन चीजों पर ध्यान देना चाहिए जिनका आतप सेवन मीन्स जिनका ट्रैवलिंग ज्यादा है, धूप में ज्यादा है, घूमना फिरना है, हाँ, अनल अनिल सेवन, हाँ, अनल भी और अनिल सेवन भी है, इनमें ये तीन चीजें देखनी है। तो इन तीन चीजें देखने के लिए जो रुक्ष गुण है, उष्ण गुण है, है ना, चल गुण है, इनके विपरीत जो द्रव्य है ये देने पड़ेंगे। तो आप शतावरी घृत दे सकते हो, घृत दे सकते हो, प्लेन घृत भी दे सकते हो, शतावरी घृत भी दे सकते हो। उनको बोलना कि घूमते फिरते समय हेलमेट पहनो, कान में वारा नहीं जाना चाहिए, ये सब जो है हेतु विपरीत जो है विहार वो बताओ उनको, पर घृत का प्रयोग करो। अश्वगंधा से अच्छा शतावरी घृत आप दे सकते हो, उसके वो शिरोरुजा जाएगी।
Okay sir.
नस्य का सेवन बोलो उनको, नस्य में, हाँ, नस्य में आप दुग्ध ले सकते हो, नहीं तो घृत भी, घृत का भी नस्य कर सकते हो हफ्ते में दो तीन बार।
नस हाँ नस्य।
घृत घृत का नस्य जो है वो नित्य नहीं करना है कभी भी।
Okay sir.
तेल का नस्य नित्य कर सकते हो, घृत का नस्य नित्य क्यों नहीं करता है? क्योंकि शिरो शिर जो है वो कफ का अवयव है, हाँ, और घृत जो है कफ बढ़ाने वाला है।
Yes sir.
हाँ, तो आ, बहुत ही वातज शिरोरोग है, इस प्रकार से है, या फिर वात पित्तज शिरोरोग है, तो घृत का नित्य नस्य चलेगा। पर इतना कुछ नहीं है सीवियर तो घृत का हफ्ते में एक दो बार नस्य करना, नहीं तो आ, कोई भी <clears throat> शीतमी चंदन बला तेल या फिर बला तेल, शतावरी का तेल, इस प्रकार के तेल जो है उनका नस्य चालू करना। हाँ, तो ये सब शिरोरुजा जाएगी उसकी। हम्म, और घृत उनको घृतपान बोलो तो निद्रा भी जाएगी। हाँ, भैंस का घृत दिया तो और निद्रा आएगी उनको। हम्म।
Yes sir. And sir shatavari का चूर्ण क्षीर के साथ बोल सकते हैं क्या कंज्यूम करने?
हाँ, बोल सकते हो ना, बोल सकते हो ना।
Thank you so much.
Okay. और।
बोलो।
हाँ, हेलो.
हाइट बढ़ाने के लिए सर कौन कौन से द्रव्य यूज कर सकते हैं?
बृंहणीय सभी द्रव्य यूज कर सकते हैं, पर कैसा है उसका अग्नि अच्छा चाहिए, है ना?
हम्म।
धातु परिपोषण अच्छा चाहिए, धातु अग्नि भी अच्छा चाहिए।
हाँ।
सिर्फ अश्वगंधा, विदारी, कुष्मांडावलिया देकर वेट नहीं पड़ेगा, नहीं तो हर एक ने वेट बढ़ाया होता, है ना? तो धात्वाग्नि अच्छा होने के लिए क्या करना है, जठराग्नि अच्छा बनना चाहिए, है ना?
हम्म।
तो उस पर ध्यान देना चाहिए, दिनचर्या अच्छी फॉलो करनी चाहिए।
हम्म।
अगर दिनचर्या अच्छी फॉलो नहीं है, अ, शोधन किया नहीं है, ऐसा कुछ हुआ नहीं है और फिर सिर्फ कुष्मांडावलेह दिया और ये दिया और उसका अग्नि नहीं अच्छा, तो क्या हो जाएगा, आम निर्मित हो जाएगी, है ना?
हम्म।
गुरु गुण गुरु औषधों के कारण।
हम्म।
तो ऐसे नहीं करना, कभी पहले अग्नि बढ़ाना और ये करना।
हाँ।
अनुवंशिकता हो, धातु ही कम हो, स्थायी धातु का ही बल कम है, कई लोगों में मांस ही कम रहता है, पहले से ही वजन कम रहता है, वो प्रकृति हम बदल नहीं सकते, हुँ?
हम्म।
कुछ हद तक कर सकते हैं, पर पतला मानुस बहुत बॉडी बिल्डर नहीं हो सकता और ये जाड़ा मानुस पतला नहीं होता, क्योंकि वैविध्यता जो है प्रकृति में भी है, है ना?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो नहीं बदल सकते हम, उस धातु का पोषण कर सकते हैं हम, बस है।
हम्म। हम्म। और कौन सी एज तक हाइट बढ़ता रहता है?
ऐसे नहीं है, बाल बाल अवस्था में वृद्धि है, है ना? आठ षोडश वर्षात बाल्य, सोलह बीस साल तक।
तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री पर्यंत राहू शकते का एज पर्यंत?
हर एक का अलग है ना, हर एक का अलग है। हाँ, एक हर एक पैरामीटर ऐसा मशीन टाइप नहीं है कि अब बीस होगी चलो बंद, ऐसा नहीं है ना, ठीक है ना? आपका व्यायाम उस प्रकार का होगा, हम्म, खान पान उस प्रकार का होगा, कफवर्धक खान पान होगा, वो नित्य दुग्ध सेवन कर रहा है, घृत सेवन कर रहा है, तो उसकी उन्नीस की बीस भी हो सकती है, बीस में भी हाइट थोड़ी बार बहुत बढ़ सकती है, है ना?
हम्म। अच्छा।
कफ का जो है प्राबल्य शरीर में ज्यादा होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
जब प्रपक कफ का प्राबल्य कम होता है और पित्त का चालू होने लगता है तो वृद्धि जो है रुक जाती है, ठीक है ना?
हम्म। हम्म, हाँ।
ऐसा है। हम्म, तो उसके पहले ही जो कुछ काम करना है वो करना, हम्म, ठीक है ना?
हाँ सर। हम्म। हाँ ठीक।
तो अभ्यंग करना, अस्थि पोषक जो जो चूर्ण है, लाक्षा जैसे चूर्ण, कुकुटांड भस्म जैसे द्रव्य, ये सब जो देकर इस प्रकार से करके, हाँ, स्किपिंग जैसे व्यायाम करके हम वो कर सकते हैं। पर अगर हेरिडिटरी फैक्टर है तो उस पर आ, ये नहीं होता, ऐसा है, ठीक है।
अच्छा। हाँ ठीक है सर।
पूछो,
हॅलो.
बोलो।
अ, सर माझ्याकडे पेशंट आहे अम्बिलिकल हर्निया घेऊन आलेला आहे की याच्यासाठी ट्रीटमेंट करता येईल का? पण पेशंटचं वेट ज्या म्हणजे थोडं जास्त आहे आणि अनियमित जेवण आहे आणि तर मग फिमेल आहे, तर त्या म्हणजे इरेग्युलर मेन्सेस होते, पण त्याच्यासाठी त्यांनी ट्रीटमेंट घेतलेली आहे, तर आता व्यवस्थित आहे, तर आपण करू शकतो काही?
हाँ। हम्म। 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 हाँ, फर्स्ट डिग्री सेकंड डिग्री होगा तो कम हो जाता है।
कुछ नहीं करना रहता है, जब इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बहुत बढ़ता है तो क्या हो जाता है, वो बाहर निकल जाता है।
हाँ।
फिर क्या करना है हमें, वो इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर कंट्रोल में रखना है।
हाँ, हाँ।
जब वात का अनुलोमन ढंग से होता नहीं, उदावर्तित वात होता है या फिर आमाशयगत वात होता है, पक्वाशयगत वात होता है, ऐसी जब लक्षणें हो जाती है तभी हर्निया जैसे लक्षण दिखते हैं, है ना। तो इसमें क्या है, मुख्य जो द्रव्य है वो वातानुलोमन करने वाला, आमाशयगत पक्वाशयगत वात कम करने वाला, वात के जो गुण है वो उसके विपरीत इस प्रकार का द्रव्य देने चाहिए, देने चाहिए।
हाँ।
तो उसमें एरंड मूल आता है, हाँ, एरंड मूल, पुनर्नवा, हम्म, ये जो द्रव्य है इनका प्रयोग करना।
हाँ।
शास्त्र में जहाँ जहाँ उस प्रकार की संप्राप्तियां दी है तो वहां वहां जो जो वातानुलोमक स्निग्ध इस प्रकार के जो जो द्रव्य आते हैं तो वो द्रव्य दे सकते हो।
हाँ।
हम्म, हाँ, यहाँ इन्होंने सुकुमार घृत दिया है तो वो घृत आप दे सकते हो, ठीक है। तो इससे वो देखना कि कब ऐसे कम होता है।
हाँ, हाँ।
दूसरी बात, जहां से आ रहा है हर्निया वहां की वहां बल देने वाली दवाइयाँ, मांस को बल देने वाली दवाइयाँ का प्रयोग करना चाहिए।
हाँ।
तो वहाँ यष्टि मधु सिद्ध तेल, नहीं तो एरंड तेल वो बाहर से लगाना और वहां से वहां कोई पट्टबंधन करना, हम्म, ताकि वो हाँ, स्थिर गुण की ट्रीटमेंट है ना पट्टबंधन, तो वो स्थिर गुण की ट्रीटमेंट करना।
हाँ। हाँ, हाँ।
ये ऐसे दो दो तीन तीन महीने अगर पट्टबंधन किया, एरंडल तेल लगा के, यष्टि मधु तेल लगा के, या फिर कोई भ्रूण करने वाला तेल लगा के पट्टबंधन किया, तो वहाँ जो है वो स्थिरता आ जाती है और वो वहाँ का शैथिल्य चला जाता है। और फिर दो तीन महीने में वो ठीक हो गया तो फिर अच्छी बात है, नहीं हुआ तो फिर ऑपरेटिव करना। हम्म?
हो।
प्रॉब्लम कब आते हैं, जब थर्ड डिग्री में जाता है और वो टॉर्शन हो जाता है, तो फिर गैंग्रीन और ये बाकी के कॉम्प्लिकेशन है।
हाँ।
तब तक कुछ नहीं होता, तब तक हमारे हाथ में रहता है। तो वो नित्य करना, हाँ, वातानुलोमक सैंधव सिद्ध घृत है वो दे सकते हो, अभया घृत आता है वो दे सकते हो, ऐसे बहुत सी कल्प है शास्त्र में वर्णित, तो ये करो।
हाँ।
हम्म, इस प्रकार से करनी ट्रीटमेंट। हम्म, बस्ती दे दो। हम्म,
हाँ।
हम्म,
Thank you sir.
बोलो।
हॅलो.
हम्म, बोलो।
हा सर, शोकज अनिद्रेमध्ये पण आता सांगितल्याप्रमाणेच विचार करायचा का?
कशामध्ये?
शोकज अनिद्रा म्हणजे आ, माझ्याकडे एक पेशंट होता.
शोकज, हाँ,
हा हा. त्या त्या- त्यांच्या मुलाची डेथ झाली होती एक महिन्याआधी आणि तेव्हापासून त्यांना झोप येत नाहीये.
शोकज। हम्म हम्म हम्म, तो वही बोलना कि शोक, देखो शोकज अतिसार, भयज अतिसार, ऐसे अतिसार आए हैं, है ना।
तर तुम्ही.
और ऐसे क्यों आए हैं? जिसके लक्षण वात के साधर्म्य से ही है, वात की चिकित्सा करने के बाद भी वो ठीक होने वाले हैं, फिर भी ऐसे नाम क्यों आए हैं? क्योंकि उनके हेतु शोकज है, उनके हेतु भयज है, और हेतुओं का विचार हम चिकित्सा में करते हैं और हेतु विपरीत चिकित्सा करते हैं, इसीलिए वो शोकज है, है ना। तो शोक के विपरीत जो है वो चीजें उनको करनी, हाँ, आनंद देना। सिर्फ वात, वातक, वातिक ट्रीटमेंट अगर हमने कर दी, शोकज अतिसार में वातिक ट्रीटमेंट कर दी, अतिसार जाएगा, और हमने अगर शोक नहीं नष्ट कर दिया तो वो वापस शोकज अतिसार होगा।
तो इसीलिए जो है उसको आनंद कैसे मिलना चाहिए, हाँ, वो खुश कैसे रहेगी, इस पर ध्यान देना चाहिए और ट्रीटमेंट जो है वो वात के अनुसार देनी चाहिए। काम शोक भयात वायु, है ना? तो वातिक जो कुछ है, आपने पूछा क्या था क्वेश्चन? शोक जी क्या था?
अनिद्रा।
अनिद्रा, तो उस प्रकार से देनी चाहिए। हाँ, स्वप्नम निद्रा, प्रिय कथा उसको सुनानी, ऐसे बोला है शास्त्र में, है ना? अ, घृत जैसे कल्प है वो देने उसको, हम्म, इस प्रकार से देना और वो आनंद, आनंद वो उसको कैसे रहेगा, हम्म, आनंदित कैसे रहेगी, उस पर ध्यान देना चाहिए, वो मुख्य ट्रीटमेंट है, है ना? शोक कैसे जाएगा वो मुख्य ट्रीटमेंट रहेगी, तो उसके हिसाब से करनी है हमें ट्रीटमेंट। हेतु जो है वो उसका पर, जो है त्याग करना ही पड़ेगा, या फिर हेतु के विपरीत दूसरा हेतु हमें वहां प्लेस करना पड़ेगा, तो जिससे आनंद मिलेगा उसको, वैसा कुछ हेतु वहां आपको लगाना चाहिए, हम्म, है ना? तो नींद लगेगी, बराबर है। कफ ज्यादा बढ़ने के बाद क्या होगा, क्या होता है, चंचलत्व कम हो जाता है। ये चंचलत्व शरीर का भी कम हो जाता है और मन का भी कम हो जाता है। जब लोग घृत सेवन करने चालू कर देते हैं, जिन्होंने नहीं किया, वात प्रकृति के चंचल इस प्रकार के रुक, रुक्षित रुग्ण रहते हैं, तो फिर चंचलत्व वात के गुण जो है वो शारीरिक भी चले जाते हैं और मानसिक भी चले जा लग, चले जाने लगते हैं। ऑटोमेटिक अचिंत चिंता करने वाले, ज़्यादा सोचने वाले ऐसे जो लोग हैं वो भी, उनका भी सोचना कम होने लगता है, चल गुण कम होने लगता है, ये सब दिखता है। तो मानसिक रोगों की चिकित्सा भी हमें वाया शारीरिक ही करनी पड़ती है। हुँ? तो इस प्रकार से मंद गुण के, स्निग्ध गुण के, इस प्रकार से हेतु चालू करने, हाँ, <clears throat> प्रिय कथा सुनानी, इस प्रकार से वो करना। हम्म हम्म और बोलो।
नमस्ते सर।
सर अनिद्राचा विषय निघालाय, त्यामुळे आपण आता अनिद्रा, वार्धक्यजन्य अनिद्रा, पुन्हा आता पे- पेपर अ, परीक्षा जवळ आली म्हणून दीड दोन महिन्यापासून काही विद्यार्थ्यांना टेन्शनमुळे अ, अ, निद्रेवरती परिणाम होणं किंवा अ, आणखीन आता हे आता तुम्ही शोकज आणि हे सांगितलं, तर हे आपण डिफरन्शिएशन कसं म्हणजे आता अ, वार्धक्यजन्य तर हे मज्जाधातूशी रिलेटेड आहे.
हम्म, बोला। हम्म। नहीं, निद्रा के प्रकार है, तमोद्भवा, श्लेष समुद्भवा, रात्रि स्वभाव, प्रभवाच निद्रा, आगंतुकी, व्याध्यानुवर्तनी, है ना, ये है ना सब कुछ।
हो हो, ते आहे. हो हो हो, ते आहे.
तो व्याधि के, व्याधि आ गया तो आगंतुकी निद, ये हो जाती है, है ना, निद्रा आ जाती है।
हं.
ज्वरित है तो दिन में वो सोता है। कईयों में कफ वर्धक आहार लेते हैं तो उनमें आसवारिष्टों का प्रयोग बोला है करने, तो अति निद्रा में।
नाही नाही, अनिद्रा अनिद्रा.
हाँ, उसके विपरीत उस प्रकार से करना है हमें, किसके वजह से वात वृद्धि हुई है और पित्त वृद्धि हुई है, उसके हिसाब से काम करना है, है ना। बहुत अ, व्यायाम करके अ, बहुत वो ये कर रहा है और उसको वात वृद्धि हो गई और ऐसे कुछ लग रहा है, तो अभ्यंग होना चाहिए, उस प्रकार का सेवन होना चाहिए, ये होना चाहिए, है ना, बराबर है ना।
हं, हं, हं.
हेतु किस वजह से अति चिंता कर रहा है तो चिंता नहीं करने के लिए जो कुछ कर सकते हैं वो करना चाहिए। तो विहार जो है तो हमें वो प्लेस करने चाहिए वैसे। वैसे उसको अटेंडर को न-, सामने नजदीक के रिलेटिव को उस प्रकार से बोलना चाहिए कि आप प्रदेश बदल करो, जहाँ रह रहे हो नहीं वो दूसरे जगह घूमने जाओ, ये करो वो करो। ऐसे लोग बोलते हैं ना कि मैं फिर वहाँ घर में आती हूँ तो वो टेंशन की वजह से निंदा, निद्रा नहीं आती, फिर मैं घूमने जाती हूँ तो वहाँ पे नींद आती है, ऐसे लोग बोलते हैं। तो सिर्फ प्रदेश बदल, बदल कर, क्लाइमेट वहाँ का बदल कर, वातावरण वहाँ का बदल कर, वहाँ का सरकम, अ, जो कुछ है आगे का नज़दीक का स-, अ, जो, उम, नेबर्स है, आजू बाजू के लोग हैं, वो बदलने के बाद भी निद्रा आती है। तो हेतु क्या है उसके हिसाब से निद्रा है। अब वार्धक्यजन्य अ-, अनिद्रा, वार्धक्यजन्य जो है उसमें क्या होता है, वात प्रकृति में आ जाते हैं लोग, है ना, वात के ब-, इसमें आ जाते हैं, तो फिर क्या हो जाता है, निद्रा कमी होती है। ये नैसर्गिक है, ठीक है ना। बूढ़ा इंसान बहुत सोएगा ऐसा नहीं होता, उनकी निद्रा कमी हो जाती है, हम्म, श्वान निद्रा हो जाती है, झट से आवाज आया तो उठ जाते हैं वो लोग, है ना। तो देखो उम्र नाम की कोई चीज है, हाँ, और वो हावी होगी ही।
हम्म।
आप कितना भी कुछ भी करो, आप आंवला का सेवन करो, रसायन सेवन करो, द्रोणी में बैठो, किधर भी कुछ भी करो, ठीक है। वार्धक्य नाम की कोई चीज है, एक उम्र आएगी कि जो आपके धातुओं का यापन ढंग से होगा ही नहीं। एक उम्र आएगी आपका अग्नि उस प्रकार से आहार पचाएगा नहीं। एक उम्र आएगी कि आप में वात प्रकृति के वात सॉरी वात दोष के लक्षण दिखने लगेंगे। आपका रस जो है वो आप्यायन उस प्रकार से करेगा नहीं। ये उम्र आएगी ही आएगी, चाहे कुछ भी हो, है ना। हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, उसका वेग कम कर रहे हैं, बाकी कुछ नहीं कर रहे हैं। हमारे हाथ में वार्धक्य बंद करना ये हमारे हाथ में नहीं है, वार्धक्य में बहुत सी नींद लाना ये हमारे हाथ में नहीं है। कई चीज आएगी तो आएगी, ऐसा है, है ना। तो कई स्वभाव रहते हैं, वो तरुणपन में अच्छे रहते हैं, वार्धक्य में बुरे रहते हैं, ऐसे रहते हैं।
हाँ।
कई लोग रहते हैं बहुत आलसी रहते हैं, बहुत बहुत टेंशन, बिना टेंशन के रहते हैं, काम नहीं करेंगे। तो तरुण जो उम्र रहती है उसमें ये स्वभाव फा-, फायदे का नहीं रहता, तो वो अच्छे बिजनेस नहीं कर पाते, अ, उसमें वो, वो एक्टिवनेस नहीं रहता, तो वो काम उच-, उस प्रकार से कर नहीं पाते, है ना। तो वो तरुणपन जो है उनका बहुत खराब जाता है। पर वार्धक्य में जो उनका जो स्वभाव है वो काम आता है। वो बहुत आलसी पहले से ही रहते हैं और उस वार्धक्य में और उसको आराम से वो रहते हैं, बिना टेंशन के रहते हैं, तो उम्र बहुत उनको लगती है, है ना। पर कई लोग रहते हैं तरुणपन में ही भी बहुत ही शूरवीर रहते हैं, एक्टिव रहते हैं, ये करना है वो करना है, सभी काम मुझे ही करना है। तो इतनी वो जो धड़पड़ बोलते हैं ना, वो इतने करते करते, पर ये जो स्वभाव है वो जब बुढ़े हो जाते हैं तो वो स्वभाव जो है वो काम नहीं आता, क्योंकि मन की गति जो है वो उतनी रहती है, उनको वही काम करना ही रहता है, बाजार में भी जाना रहता है, ये करना रहता है, वो करना रहता है, बच्चे पर ध्यान रहता है, पर शरीर जो है वो थक गया रहता है। वो शरीर जो है वो मन की गति से क्या करता है, कोरिलेट नहीं कर पाता, रिलेट नहीं कर पाता, तो वो और चिड़चिड़े बनते हैं, अरे मुझे ये करना है पर मैं कर नहीं पाता, ये जो भाव है उससे वो और चिड़चिड़े बनते हैं। तो nothing is absolute wrong and right, है ना। कोई भी चीज जो है उस उम्र में अच्छी रहती है, दूसरी उम्र में बुरी रहती है, स्वभाव भी, है ना।
हम्म।
तो लो फिर घर में ऐसे बूढ़े रहते हैं तो लो हम लोग क्या अ, तरुण लोग क्या बोलते हैं, अरे आप आराम से रहो, क्यों टेंशन ले रहे हो, आपको मिल रहा है ना खाना, पर नहीं वैसे नहीं रहते वो, वो उनको और करना रहता है, है ना? तो वो ऐसा स्वभाव वाले फिर बूढ़े लोग हैं ना, वो बहुत हेडेक होते हैं, हो जाते हैं, है ना? और जो मंद रहते हैं, शांत रहते हैं, अपना काम करो, फिर सो जाओ, टीवी देखो, ये करो, तो इनका कुछ किसी को तकलीफ नहीं रहती, है ना?
हम्म।
फिर उम, ब- तरुण लोग भी उनकी तारीफ करते हैं, देखो ये मेरे दादा है, देखो आराम से रहते हैं, किसी को टेंशन नहीं, किसी को कुछ बोलते नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, ऐसा, है ना?
हम्म।
तो <clears throat> स्वभाव जो है वो व्यक्त वही की अवस्था है, उसमें वो विपरीत और कभी कभार अच्छा रहता है, कभी कभार बुरा रहता है, ऐसा रहता है।
हम्म।
हुँ? और उस स्वभाव को कुछ दवाई नहीं रहती, है ना? पित्त प्रकृति हो तो वो कोपी रहेगा, शीघ्र कोपी रहेगा, है ना?
हम्म।
उस प्रकार से ही रहेगा। हुँ?
हम्म।
ऐसा है। <clears throat> और
हेलो सर.
हम्म।
सर अ, जब अ, दारुणक के पेशेंट आते हैं तो उनको अगर हम ऑयल लगाने देते हैं अ, बालों में तो उन्हें और कंडू हो जाता है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो उसमें हम अ, लेप अ, चिकित्सा में क्या यूज करें और अभ्यंतर में क्या यूज करें?
हाँ, दारुणक जो है, दारुणक में आ, हमें तेल जो है वो लगाना ही नहीं है, पहली बात। शास्त्रकार भी नहीं बोलते। वो क्या बोलते हैं, आप नस्य करो या फिर क्या करो, आ, क्या बोलते हैं उसका, निम्ब पत्र जो है उससे धावन कर दो, है ना? और लेप करने बोला है उसमें आ, ये जो है ना अपना सरसप बिरसप वो शहद के साथ, इस प्रकार के लेप आए हैं। हाँ, नस्य आया है। दूसरी बात बोले स्नान करो, मीन्स वो साफ करो, धावन करो अच्छा खासा। तो त्रिफला से धावन, नींबू पत्र से धावन, ये पहले करना दारुणक में, और ये सब जाने के बाद फिर अभ्यंग विभ्यंग करना। और अगर आपको अभ्यंग करना है, तेल लगाना है, तो जो तेल है वो ये चाहिए, तिक्त रस प्रधान चाहिए, नींब तेल होगा, करंज तेल होगा, इस प्रकार का तेल चाहिए, तो दारुणक जाता है। हम्म, मुख्यतः क्या है, दारुणक ये जो है ये कुष्ठ का पूर्व रूप भी हो सकता है, और ऐसा अगर हुआ तो हमें कुष्ठ की चिकित्सा को करनी चाहिए, ठीक है? तो वो दारुणक नहीं रहेगा। अगर दारुणक आपके इतने छोटे मोटे कल्पों से नहीं जा रहा है तो समझ लेना ये कुष्ठ का पूर्व रूप है, तो हमें कुष्ठ की कुष्ठघ्न दवाई पेट में भी देनी चाहिए, ठीक है?
सर तो उसमें कौन से अभ्यंतर अ, कौन से द्रव्यों का प्रयोग करें हम?
वो पूरे केस डिटेल होने के सामने आपके देखो, हाँ हाँ, आपको प्लेन आपको स- स- दिख रहा है कि कफज अ, हेतु है, कफ के ही सार्वदैहिक लक्षण दिख रहे हैं, ऐसा सबको क्लियर पिक्चराइजेशन आपके सामने हो तो प्रमेह की जो चिकित्सा है, हाँ, वो चिकित्सा करने की, हाँ, मेद पर काम करना है, हाँ, दारवी, त्रिफला, इस प्रकार के द्रव्य है, उसका पेट में अ, पेट में जाने चाहिए, उस प्रकार से करना है।
जैसे कि बाह्य तो अ, करंज अ, करंज निंब है जो तिक्त रसात्मक है।
भूख ही कम लग रही है तो उस प्रकार से द्रव्य अ, द्रव्य का सेवन करना है, पाचन पहले करना है और फिर बाद में ये ट्रीटमेंट करनी है। पर अगर दारुणक आपका छोटे मोटे ट्रीटमेंट से नहीं जा रहा है तो कुष्ठ का विचार करना ही करना है। हम्म, ऐसा है। तो कुष्ठघ्न चिकित्सा पेट में और फिर लगाने के लिए जो कुछ देना है तो वो दे दो। हम्म, कभी कभार वो दारुणक में अरुणशिका भी आ रहती है, वो जब हम सिर देखते हैं तब, है ना, तब अरुणशिका में निम्ब पत्र का क्वाथ से धावन करने बोला है शास्त्रकार ने, तो उस प्रकार से वो धावन भी करना चाहिए, जलों का उच्चारण करना चाहिए। हम्म, देखो एक तो कफ से वो दारुणक आ जाता है तो उसमें सिर्फ कंडू रहता है, स्त्राव रहता है, जो दारुणक रहता है वो चिपचिपा रहता है, इस प्रकार से रहता है। और पित्त के पाक से भी हो जाता है, पित्त के पाक से भी त्वचा ऊपर से निकल जाती है और वो दारुणक दिखता है। उसमें पूरा स्वेदाधिक्य रहेगा, उसकी जो ऊपर का जो सिर है वो गर्म रहता है, इस प्रकार से रहेगा, सार्वदैहिक उस प्रकार के लक्षण दिखेंगे, हेतु उस प्रकार के दिखेंगे। तो उस प्रकार के होगा वो तो कषाय शीत जो द्रव्य है उससे धावन देना है, हम्म, सिर को ऐसा करना है। तो ये दो ही प्रकार से रहता है। हम्म
रुक्ष रुक्षता सर जो कैसे पूरा वाइट वाइट गिरता है।
हम्म, रुक्ष है ना?
जी सर।
हाँ, तो पहले निम्ब तेल भी लगा कर पहले धावन करो त्रिफला का क्वाथ से, त्रिफला निम्ब से धावन कर दो और फिर धावन करने के बाद जो है वो निम्ब तेल बिल ये लगाना। हम्म, बाकी का दूसरा तेल नहीं लगाना, निम्ब तेल लगाना, करंज तेल लगाना, कड़ू तेल लगाना। निम्ब तेल सेफ है क्योंकि बहुत उष्ण नहीं रहता, करंज बहुत उष्ण रहता है, ठीक है। हम्म, तो निम्ब तेल लगाए तो चल जाता है। और फिर वापस से धावन करना दूसरे दिन, रात को निम्ब तेल लगाए, दूसरे दिन धावन करना, इससे दारुणक जाता ही जाता है, ऐसा कोई दारुणक नहीं। और नहीं गया तो फिर कुष्ठ का विचार करना ही है। हम्म, नीली भृंगादी तेल भी ये भी है, हाँ, ये भी लगा सकते हैं, बहुत मार्केट में तो बहुत तेल है, ठीक है ना। पर जो तिक्त रस का है वो अच्छा जो है वो नींब तेल, शास्त्रकारों ने भी नींब पत्र से धावन करने बोला है, तो नींब तेल लगाना अच्छा है। चक्रमर्द जो है उसका भी तेल लगा सकते हो, हम्म, तो वो भी बहुत अच्छा है। हाँ।
और सर पेशेंट अभी जैसे कि बहुत सारे पेशेंट आते हैं कि बहुत देर खड़े होने के बाद उनको पाँच पादशोथ हो जाता है और पेन भी बहुत रहता है, मतलब दर्द भी बहुत रहता है।
हम्म।
और तो उन पेशेंट में मैंने देखा कि उनका बहुत वजन बहुत ही ज्यादा है, तो ऐसे पेशेंट में एक तो हम वजन कम करना और तो उनको जो शूल रहता है तो उसमें हमें और शूल के लिए क्या द्रव्य दे, दशमूल अ, ऐसे दशमूल और दे सकते हैं, जैसे शोतकन भी है और शूल हर भी है, तो एरंड ऐसे।
हाँ। क्या क्या कर क्या बोल रहे हैं, वो खड़े रहते हैं इसलिए पादशोथ रहता है।
अ, खड़े रहते हैं या फिर अ, जैसे कि लेडीज़ है, उनका वज़न जैसे अ, सॉफ्टवेयर एक तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर एक पेशेंट थी और एक हाउसवाइफ है और एक सब्जी वाली लेडी है, तो तीनों में मुझे सेम ही लक्षण मिले कि ज़्यादा देर ख-
हाँ। देखो, पहली बात तो कैसा है बैठना और स- बहुत क- देर तक खड़े रहना, ये जो चीज़ें हैं वो अपान की दुष्टि कर देते हैं, पहली बात, हाँ, ये टीका में है।
हाँ। हाँ, हाँ।
दूसरी बात अ, स्वस्थ में भी है कि न जानु ऊर्ध्वम चिरम तिष्ठेत, है ना? जानु के ऊपर के जो आसन है, हम जब चेयर में बैठते हैं, इस प्रकार से रहते हैं, तो इस ऐसा भी बहुत बार बैठना नहीं है। अब नॉर्मल इंसान को इतना फ़र्क नहीं ज़्यादा पड़ता, पर स्थूल व्यक्तियों को और इनको ज़्यादा फ़र्क पड़ता है क्योंकि वेट भी जो है वो फैक्टर उनमें कंट्रीब्यूट रहता है, है ना? तो पहली तो बात है कि वेट कम होना चाहिए। दूसरी बात जो है बहुत ही पेनिंग कर रहा है पाद, तो पाद जो है वात के अवयव है, तो उनमें बस्ती देनी चाहिए। वेट कम करना ये अलग बात और बस्ती देना ये भी एक अलग से करना चाहिए ताकि वो झट से कम हो जाते हैं पेनिंग। हम्म? दूसरी इनमें वेरिकोसिटी दिखते हैं, तो इसीलिए उन्होंने एटलीस्ट रात को सोते समय या फिर सुबह उठने के बाद जो है हेड लो करना चाहिए, नहीं तो पाए पैर ऊपर करके बैठना चाहिए ताकि जो है हेतु विपरीत काम हो, हम्म, गुण विपरीत काम हो, तो इस प्रकार से करना चाहिए। अगर वो बैंडेज लगा रहे हो तो उस प्रकार से वो क्या बोलते हैं उसको, अ, <clears throat> सॉक्स या फिर इस प्रकार से जो है वो लगाकर खड़े रहना चाहिए। मेरे भी बहुत से मित्र है कि जिनका व्यवसाय ऐसा है, तो उनको बोलना कि एक ऐसी चेयर रखो कि उस पर आप अ, पैर ऊपर करके बैठ सकोगे। हाँ, तो 5-10 मिनट जितने जितने मिलते हैं उसमें उतने में वो बैठना उस पर, ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो ऐसा उनको करना, क्योंकि खड़ा रहने खड़ा रहना ये हेतु होता है व्याधि का, हाँ, बहुत देर तक, और ये हेतु होता है तो हेतु विपरीत काम होना ही चाहिए, पहली बात। हम्म, और उस हेतु से क्या होगा, वात वृद्धि होगी तो वात की चिकित्सा होनी चाहिए। हाँ, अभ्यंग होना तो नीचे से ऊपर के ओर वो तेल लगाना चाहिए। हम्म, रोज पैरों को तेल लगाना चाहिए। हम्म।
सर अभ्यंतर द्रव्यों में क्या दे सकते हैं? और बस्ती आपने बोला तो उसमें कौन सा बस्ती?
हाँ, बस्ती क्यों? क्योंकि वातज है इसलिए बस्ती। हम्म, कोई भी दशमूल की बस्ती दे दो, वो व्यक्ति परत्वे केस परत्वे अलग रहेगी। ये एक जनरल आइडिया मैं दे रहा हूँ, ठीक है ना। पेशेंट के हिस्से मात्रा बस्ती भी दे सकते हो सहचर तेल की, हम्म, तो वो भी काम आएगी। पर ऐसे जनरलाइज सबको ये मत दो, वो पेशेंट के अनुसार दे दो। और जो हेतु है वो बंद कैसे कर सकते हैं उस पर ध्यान ज़्यादा देना चाहिए। वेट ज़्यादा है तो वेट कम करना चाहिए वो, क्योंकि आप काम करोगे वापस से वो खड़ा रहेगा, वापस से 70 80 100 किलो जो है उसको घुटनों को लेना है इतना भार, तो वो वापस से टेंशन है, है ना। तो वेट कम होना ही चाहिए। हाँ, लाइफस्टाइल चेंज होनी ही चाहिए। आहार विहार में गलत है तो वो होना ही चाहिए चेंज, नहीं तो ट्रीटमेंट का कुछ फायदा नहीं। पैलिएटिव ट्रीटमेंट टाइप हो जाता है, जब तक ट्रीटमेंट लेते हैं तब तक आराम मिलता है, ट्रीटमेंट बंद होने के बाद वापस से बीमारी पीछे पीछे आ जाती है। तो इससे क्या हो जाता है, शास्त्र हानि और हमारी भी हानि हो जाती है है ना, यश कीर्ति हानि हो जाती है। इसलिए हेतु बंद करना पेशेंट को पहले बोलना है और वो बोलकर ही सब कुछ चालू करना है। हुँ? वो बोला नहीं हेतु बंद होते से तो बोलना फिर ट्रीटमेंट का है, या आप पे जैसी पैलिएटिव ट्रीटमेंट है नहीं, जब तक ट्रीटमेंट चालू है तब तक व्याधि कम है, इस प्रकार से करना चालू, पर्याय नहीं है ना। हम्म, ऐसा है।
धन्यवाद सर।
ओके। हम्म, और बोलो। तो खड़े रहने वालों में वेरिकोसिटी पाई जाती है, घुटनों का दर्द चालू लगता ल, चालू हो जाता है क्योंकि वो लोड बेरिंग जॉइंट आ जाते हैं। फिर ये अपना लंबा रीजन में आ, कुछ डिफॉर्मिटी आती है, पित्त प्रकोपक आहार विहार हो तो फिर वो <clears throat> बीच में जो क्या होता है कॉम्प्रेशन आ जाता है, हर्निएशन आ जाता है, बल्जिंग आ जाता है, ये सब चालू हो जाते हैं। नहीं तो वेरिकोसिटी आ जाती है, ये चालू हो जाता है, है ना। ये सब लक्षण दिखते हैं। कटिशूल जो है वो कॉमन दिखने लगता है, हम ऐसा है। तो उस प्रकार से अभिसंस्कृत करना उनको पहले से, जिनको ऐसा व्यवसाय है वैसा है पर ऐसे कुछ नहीं है लक्षण, उनको पहले से बोलना कि ऐसे हो सकते हैं। तो उनमें खवैगुण्य कहाँ है, उनमें धातु क्षीणता किस कौन से धातु में है, उसके अनुसार दिखेंगे, है ना। उसमें अस्थि धातु का ही पहले से ही है, या फिर घुटनों पे पहले से वो दो तीन बार गिरा है तो वहां खवैगुण्य आता है, घुटनों में दर्द होने लगते हैं। रक्त अगर उसका खराब हुआ तो पहले से रक्त पित्त प्रकोप कारण विरण हुए और इस प्रकार के हुआ तो वो वेरिकोसिटी दिख जाती है, है ना। तो इस प्रकार से वेरिएशन आ जाता है हम्म, लक्षण वात के। हम्म, और चलो और एक क्वेश्चन लेंगे, बोलो।
सर अ, प्रमेह पेशंट, कफज प्रमेहाचा पेशंट आहे.
हम्म। हम्म।
आता औषधांनी अ, आता आपण तसंही पेशंटही स्वतःला जज करतो, आपणही एच बी वन ए सी किंवा ह्याच्यानी आपण पेशंट आणि त्यांना पण ते अपेक्षित असते की बाबा माझा H B one A C treatment सुरू करायच्या अगोदर नाईन पॉईंट फोर होतं, आता सेवन पॉईंट फोर झालंय.
हम्म। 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 हम्म।
आणि मग हां, आता ते ते आणि सोबत बाकी पण सगळी दिनचर्या, वॉकिंग आणि सगळं म्हणजे त्याच्यासाठी ॲडवाइस केलं गेलं.
हम्म। हम्म।
पण आता आपल्याला मेंटेनन्स डोससाठी आयुर्वेदिकमध्ये पण आपल्याला काही ना काहीतरी चालू ठेवावंच लागेल ना?
हम्म। नहीं, मेंटेनेंस डोज कब होगा?
का?
देखो, जब हेतु चालू रहेंगे तभी मेंटेनेंस डोज ये आ जाती है चीज, है ना।
हं. नाही तर हेतू तर चालूच ठेवतात सर ते किती.
अगर आपने संप्राप्ति भंग कर दिया तो व्याधि का पुनर्भव नहीं होगा, पहली बात। हम्म।
ठीक है ना? अगर वो वापस से आज से सुखम स्वप्न सुखम इस प्रकार का ये करेगा, वो व्यायाम नहीं करेगा, तो फिर वो मेंटेनेंस डोज ये चीज आती है।
हम्म, हम्म, नहीं हाँ।
ऐसा आयुर्वेद में है नहीं, ठीक है ना? कोई भी शास्त्रकार ऐसे नहीं बोलता कि ठीक है अब ये कफज में ठीक हो गया, अब ये एक दारवी जो है या फिर ये दारवी घनवटी है या फिर ये रसांजन है, वटी है, ये चालू रखो मेंटेन, ऐसा कोई ऐसा कुछ चिकित्सा में नहीं है हमारे, ठीक है?
हम्म,
तो वो पैरामीटर, वो जो पैटर्न है वो यहाँ नहीं लगाना एलोपैथी का।
हम्म,
हाँ, पहली बात तो कफज प्रमेय आपने निदान किया, कफज प्रमेय की चिकित्सा कर दी, हाँ, प्रमेय के जो जो लक्षण है वो सब कम हो गए, वजन भी कम हो गया, क्लेद शुद्धि हो गई, क्लेद अच्छा हो गया, सब कुछ ठीक हो गया, तो पेशेंट ठीक हो जाएगा।
हम्म, हम्म, हाँ। हाँ।
ट्रीटमेंट बंद करनी और व्यायाम, नित्य व्यायाम करना, प्रमेय नहीं होना चाहिए के लिए जो जो कुछ चीजें हैं, हाँ, वो चालू रखनी। हाँ, अभिसंध आहार जो है वो बंद करना, गुरु आहार जो है वो बंद करना, गुण विकृतियां हैं वो बंद करना, नित्य व्यायाम करना, हाँ, ये सब चालू करने के बाद यही जो है वो आपका मेंटेनेंस डोज रहता है, ठीक है?
हाँ।
हेतुओं का त्याग किया, हाँ, क्योंकि हाँ।
हाँ, नहीं सर, पेशेंट ना सर यहाँ शहर में तो हंड्रेड परसेंट हेतु का टॉ- त्याग होता ही नहीं उनसे। जैसे पांच दिन वो कहते हैं सैटरडे संडे, सैटरडे संडे तो हमारी लाइफस्टाइल अलग ही रहने वाली है, रहती ही है।
हाँ, तो इसीलिए फिर क्या हो जाता है, देखो सुनो, देखो सुनो, जो
सोशल रहना है तो हमें ये सब करना ही है और सोशल रह
देखो आप जिस जगह प्रैक्टिस करते हो उससे बदतर जगह पर हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है? पहली बात, हाँ, उससे बदतर जगह पर, हाँ, हेतु तो छोड़ दो, उनको आयुर्वेद भी नहीं मालूम।
हम्म,
तो पहली बात क्या है, सब कुछ होता है, हमें करना चाहिए, पहली बात। अगर हेतु त्याग नहीं हो रहा है, मिनिमम एटलीस्ट जितना होना चाहिए, पचास से सौ परसेंट हेतु है, एटी परसेंट तो त्याग होना चाहिए। हाँ, सौ परसेंट हुआ तो बहुत ही अच्छा है।
हम्म,
व्यवसाय जनित जो कुछ हेतु है उनका त्याग नहीं कर सकते, जैसे बैंक में है एसी बंद नहीं कर सकते, है ना, बराबर है ना।
हम्म, हम्म।
पर आपको खाने में जो चीजें हमने जो ये की है कि ये चीज नहीं खानी, उसका त्याग कर सकते हैं। बहुत सी चीजें हैं उनका त्याग कर सकते हैं, अनलेस एंड अनटिल वो त्याग करने के फायदे जब तक हम नहीं बताते तब तक, क्योंकि हेतुओं का त्याग करना जो है वो बिना पैसे के ट्रीटमेंट है, पहली बात।
नहीं, मैं मैं तो सर उसको
उसका महत्व जो है उनको देना चाहिए। देखो पेशेंट गर्म पानी पी सकता है, पी सकता है। देखो आम निर्मित बार बार हो रही है, वो बोल रहा है कि नहीं मुझे अध्ययन करना ही पड़ता है, तो आप उनका पानी बदल कर सकते हो, शुंठी सिद्ध जल दे सकते हो ताकि उसका अग्नि अच्छा रहे, ये बदल आप कर सकते हो, कर सकते हो, है ना।
पी सकता है। हाँ।
उसको बोल सकते हो कि खाने की ये ये समय जो है ये ये, ये कर दो। ऐसा कुछ नहीं रहता कि पेशेंट करता ही नहीं। ऐसे जो पेशेंट है वो भिषक वचन है ही नहीं जो बोलेंगे नहीं मेरा हेतु नहीं, हो ही नहीं सकता ये, हाँ, जो कर सकता है फिर भी नहीं कर सकता ऐसे, तो उनको अड़ाना नहीं है, उनको बोलना जाओ दूसरी जगह, क्योंकि ऐसे पेशेंट आपकी हानि, यश कीर्ति हानि, सभी हानि कर देते हैं। वो क्या बोलते हैं, मैडम से ली थी ट्रीटमेंट, जब तक दवाई है तब तक ही आराम पड़ता है, वापस से वापस मेरी दवाई आती है, इससे आपकी हानि हो गई, क्या फायदा ऐसे पेशेंट कर कर, है ना।
हाँ, ऐसे ही होता।
जो पेशेंट आने वाले हैं दो दूसरे, वो भी नहीं आएंगे आपका ये नाम सुनकर फिर।
बराबर है ना?
हाँ, वो तो है।
हाँ, तो लालच नहीं करना है हमें पेशेंट लेते समय। अगर भिषक रहे हाँ, फिर?
सारे क्या पेशेंट पेशेंट ऐसे ही और दुखी हो और सर नहीं, नहीं आ सुन एक एक ही बात मुझे कहनी है और दुखी इस बात से हो जाते हैं, आश्चर्य की बात ये है, अभी मैं ठीक हो गया हूँ और वो मेरी एलोपैथी दवाई भी कम हो गई है, मुझे अभी एसिडिटी के भी पेशेंट, लेकिन दुःख इस बात का है कि मैं वो चीज़ खा नहीं पाता हूँ, ये बात से दुखी हो जाते हैं।
और सुनो सुनो <clears throat> हुँ। हुँ, नहीं उनको बोलना कि मैं भी नहीं खाता हूँ एक वैद्य होकर, तो ये बंधन आपके लिए नहीं है।
अरे, वो सब हम बताते हैं।
हाँ, हाँ, ये बंधन आपके लिए नहीं है।
<chuckles>
देखो ये ये पथ्य के बंधन नहीं है ये, ठीक है ना? ये फ़ायदे हैं।
हाँ, ये तो हाँ, बंधन नहीं हाँ।
ब- बताते समय भी ऐसे नहीं बोलना कि नहीं देखो ये पथ्य आपको नहीं क- ये नहीं, आपको करना क्या है वो बताना, ताकि उसको लगे अरे! ठीक है, है ना? देखो इसका इसको देखो, वो बोलेगा क्या परहेज़ करना है? नहीं कुछ भी नहीं परहेज़ करना है, सिर्फ़ आपको अचार नहीं खाना है। ऐसे अगर बोलोगे ना तो ज़्यादा वो ईज़ी हो जाता है। डायलॉग डिलीवरी जो है ना, वो हाँ में होनी चाहिए पहली, ठीक है ना?
हुँ।
हुँ, जो कुछ भी डिलीवरी हो।
हाँ, हाँ।
देखो नींद है ना, आपको कुछ नहीं टेंशन लेना है, खाली वो दूध की चीज़ें नहीं खानी है, हो गई ये डायलॉग डिलीवरी पथ्य भी आपने बोल दिया, पर उसको ये भी नहीं बोला कि मैं पथ्य बता रहा हूँ। <tsk> डिलीवरी भी रहती है ना, कई लोग क्या बोलते हैं एक का पेपर रहता है उसमें नहीं खाना, देखो अचार नहीं खाना, ये नहीं खाना, वो नहीं खाना, वो नहीं ऐसे लिस्ट बनाते हैं, तो पेशेंट बोलता है अरे!
हुँ। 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 सर सर नहीं, नहीं तो एक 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 मैं कल की एक बात बताती हूँ।
फिर मैं खाऊँ क्या? हुँ।
अभी मेरे मेरा जो हाइपर एसिडिटी का पेशेंट था अ, क- करीबन 45 ईयर ओल्ड और एक कोरोना की लाइफ़स्टाइल और इससे उसको बहुत मतलब इतना एसिडिटी और उरोदाह इतना था कि वो पल्पिटेशन और हाइपरटेंशन हो हो गया उसको उससे, मतलब पित्तज जो हम विदग्धा अजीर्ण कह सकते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो उसका वो सब मैंने कम कर दिया।
हुँ।
अभी कल उसका बर्थडे था तो उसकी वाइफ़ हम मेरे पास में ही रहता है नेबर, तो वाइफ़ उसकी मे- मेरे लिए क्या लेके आई कि गाजर हलवा का ये ऐसे काप करके और अभी हम तो इसके लिए ऐसा ही केक बनाते हैं, ऐसे उपरोधात्मक वो मुझे बता रही है।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
मतलब इस बात की उसको खुशी नहीं है कि मेरे हसबैंड को अ, इन्होंने ऐ- ऐसे इतना क्राइसिस से बाहर निकाला है, लेकिन उनको इस बात की दुःख है कि वो अ, रिबन्स एंड या इस अ, केक नहीं खा खा पा रहे हैं या केक कटिंग उनके लिए
हुँ। हुँ। हुँ, नहीं वो क्या वो क्या नसीब-नसीब की बात रहती है। देखो ना, लोग ऐसे ही रहेंगे, है ना?
सही नहीं, नहीं, सही में मेरे नसीब में तो पता नहीं ऐसे क्यों पेशेंट है।
हुँ। हुँ, नहीं ऐसे नहीं है, आप नज़रिया बदलना चाहिए।
और वो बाजू में रहते हैं बाजू में रहते हैं तो और परेशानी ये हो जाती है कि हमेशा ऐसे कुछ
देखो सुनो, कैसा र- सुनो, क्या है प्रैक्टिस सुनो प्रैक्टिस जब करते हो ना, तो पहले नज़रिया हमारा खुद का पहले बदलो।
हुँ।
ऐसे देखो कि पेशेंट हमारा सुनते ही है, ऐसे देखो कि पेशेंट अ, से अ, पेशेंट को हमारे ट्रीटमेंट से आराम पड़ेगा ही है। हमारा नज़रिया पहले पूरा का पूरा बदलो। देखो जब आप कोई अ, चीज़ लेते हो या फिर कोई शर्ट लेनी हो आपको ब्लू शर्ट लेनी हो, हाँ, ऐसे एक दिमाग में बिठाया तो आपको ब्लू शर्ट वाले इंसान मार्केट में बहुत दिखते हैं, है ना? आपको कोई अ, एक ही चीज़ लेना है तो वो ही चीज़ दिखती है क्योंकि हमें हम वही सोचते हैं, बराबर है ना?
हुँ। हुँ। हाँ सर।
उसी तरह रहता है, पेशेंट सामने जब बैठता है ना, तो ऐसा दिमाग में मत ये करो कि ये नहीं सुनेगा मेरा, ये नहीं कुछ अ, हेतु पालन ऐसे मत ऐसा सुन सोचो कि ये सब कुछ पालन करेगा, ये मेरा सब कुछ सुनेगा, ये अच्छा ही दवाई लेगा और ये ठीक ही होएगा।
हुँ। उनको उनको दुःख क्या है कि मैं पाव भाजी नहीं खा सकता हूँ, उनको दुःख चाय नहीं पी
ऐसा जब तक वो हाँ। देखो, आप क्या अमेरिका में प्रैक्टिस नहीं करते हो और हम क्या इन अलग नहीं करते। ह- आपके जो वहाँ के पेशेंट हैं, वहाँ के यहाँ आते हैं, यहाँ के वहाँ आते हैं, सब जगह वो सेम रहता है। हाँ, कुछ अलग नहीं रहता। मुख्य कहता है हम हम जो है उसको कैसे ट्रेन करते हो। सर्कस में जे दे- देखो जैसे वो वाघ को भी ट्रेन करते हैं, भालू को भी ट्रेन करते हो। अब वो खुर्ची पर चढ़ना एक भालू का काम नहीं है, पर ट्रेनिंग उसको ऐसा किया जाता है वो खुर्ची पर भी चढ़ता है, है ना?
हुँ।
सर्कल से जंप मारता है, है ना? तो ट्रेन करना है हमें।
हाँ।
हाँ, आपके सामने भालू भी आएगा, शेर भी आएगा, एलिफेंट भी आएगा, पर सबको खुर्ची पर बिठाना है आपको, ठीक है ना? सबको ट्रेन करना है कि ऐसे रिंग पे जाना है।
वो सर मैं तो सही में ब- कहती हूँ आपको इतना इतना मैं अ अ, इतना मेहनत लेती हूँ, मैंने आयुर्वेदिक के फंडामेंटल सारे लिख के रखे हैं, उनको वो सारे पर्चे देती हूँ।
यही काम है हमारा, यही तो काम है हमारा। दवाई देना तो थोड़ी काम है। हाँ। हुँ। हुँ।
जैसे अभी डायटीशियन ने ये खाना है, वो नहीं खाना है, फ्रूट्स के सारे वेजिटेबल्स अ, न ग्रेन्स इसकी सारी लिस्ट बना के इसका ऐसा बनाना है, ये मतलब पूरा 1 डेढ़ घंटा मेरा शुरू में तो निकलता है, मतलब देना ही है मुझे, वो उसमें मुझे कोई दुःख नहीं है।
हुँ। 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 हुँ।
जब शुरू में पेशेंट क्राइसिस में रहता है तो सुनता भी है 3-4 महीने, लेकिन उसको अपेक्षा ये है कि बाद में उसको सब खाना चाहिए और उसको कुछ होना भी नहीं चाहिए।
हुँ। हुँ। अरे! सब जगह ऐसे ही पेशेंट रहते हैं और ये ऐसे होते हैं इसलिए हमारे पेशेंट बढ़ते हैं ना।
उसको कुछ
सबने स्वस्थ वृत्त का पालन किया, स्वस्थ सबने सब कुछ किया, तो फिर हमारे पास कौन आएगा, है ना?
उसको <chuckles>
है ना?
वो तो है।
हाँ, तो प्रज्ञा अपराध होना चाहिए, पेशेंट में होगा इसलिए वो वापस आएँगे, है ना?
लेकिन ये क्या बाजू में रहने वाले पेशेंट डेली मुँह देखना पड़ता है, तो उनको लगता है देखो इन्होंने तो मतलब ऐसे अ, इस टाइप से हमें ट्रीट ही नहीं किया कि कुछ भी मैं खाऊँ और मुझे कुछ नहीं होना चाहिए, ऐसा।
हुँ। नहीं, ऐसा है नहीं। जहाँ जहाँ उगता है वहाँ बिकता नहीं, पहली बात। आप आप जो बाहर के पेशेंट हैं उनमें जो रहता है वो आपकी जो वैल्यू है ज़्यादा रहती है, दूर-दूर के रहते हैं वो, है ना? नज़दीक के रहते हैं वो रोज़ आपको इधर-उधर सोसाइटी में घूमते-फिरते दिखते हैं, तो उनको ये नहीं रहता आपका इतना वैल्यूएशन, है ना?
हुँ।
तो उस पर ध्यान मत दो।
सही बात।
आप देखो एक ही बा- एक ही चीज़ सोचना पहली बात, बाकी कोई चीज़ नहीं सोचना, ठीक है? एक ही चीज़ सोचना कि बाकी कोई चीज़ नहीं सोचना।
हुँ, हुँ।
क्या सोचना?
<chuckles>
हमारा हेतु क्या है? हमारे ये क्या है? हमारी चिकित्सा कितनी अच्छी हो सकती है? हमारी डायलॉग डिलीवरी कितनी अच्छी सक- हो सकती है? हमारी हम साइकोलॉजी कैसे पढ़ सकते हैं पेशेंट की, मास साइकोलॉजी कैसे शहर की पढ़ सकते हैं और हमारे रुग्ण संख्या कैसे बढ़ा सकते हैं, यही सोचना। उसके बाद जो कि चीज़ें हैं कि रुग्ण क्या करेगा, क्या खाएगा, मेरे पर विश्वास रखेगा कि नहीं रखेगा, ये बाकी की चीज़ें उन पर छोड़ दो।
ठीक है।
ये हमारे हाथ में जो चीज़ें हैं ना, उस पर ही ज़्यादा काम कर दो। क्योंकि जो हमारे हाथ में नहीं है ना, उस पर काम कितना भी कर सके हो ही होएगा ही नहीं कुछ, बराबर है ना?
हुँ।
जो हमारे हाथ में नहीं है।
सही है।
हमारे हाथ में जो है ना, उस पर ही काम करना है।
लेकिन सर हम भी हम भी इंसान हैं ना तो डिस्टर्ब हो जाते हैं।
हाँ, फिर क्या? हो जाते हैं।
अभी रात में वो 10 बजे मुझे लेके आई, मेरी नींद 2 घंटा मुझे नींद नहीं आई।
हाँ।
अरे क्या ऐसे लोग हैं ये सोच
हुँ। हाँ, तो खुद पर काम करना कभी भी, हुँ? ऐसा है, ठीक है?
<chuckles> ठीक है, thank you, thank
okay <clears throat> चलो रखेंगे?
हाँ सर, thank you.
Okay, चलो। धन्यवाद।